तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जब आप अपने mutual fund में Demat Account Open करने जाते हैं तो वहाँ पर आपका Aadhar Card का एक नंबर आप इंटर करते हैं तो उसमें एक ओटीपी जाता है जो कि आपके Mobile Number पर जाता है। तो क्या Aadhar Card में Mobile Number Link होना ज़रूरी है या नहीं, आपको मैं यही बताऊंगा। तो दोस्तों, जब आप mutual fund में कोई भी, चाहे ग्रो ऐप, चाहे अपस्टॉक्स, चाहे आप एंजल वन, किसी भी ब्रोकर ऐप द्वारा अपना mutual fund में Demat account बनाने जाते हैं तो एक केवाईसी आता है, जिसमें केवाईसी आप करते हैं तो आप Aadhar Card का Mobile Number इंटर करते हैं तो आपके उस Aadhar Card में जो नंबर Link होता है उस पर एक ओटीपी जाता है। तो वह ओटीपी आप इंटर करते हैं तभी आपका Demat account का प्रोसेस आगे बढ़ता है। तो यह वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप Demat account बनाने के लिए Aadhar Card में Mobile Number Link होना ज़रूरी है या नहीं। तो दोस्तों, Demat account बनाने के लिए mutual fund में आपको आपके आधार में आपका Mobile Number Link होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि Mobile Number Link नहीं होगा तो ओटीपी कहाँ पर जाएगा। मान लीजिए जब आपका Mobile Number रहेगा उसी में ओटीपी जाएगा आपको उस Mobile Number पर। जब आप वह ओटीपी इंटर करेंगे तो आगे का आप प्रोसेस बढ़ा सकते हैं। तो यदि आपका Aadhar Card में आपका Mobile Number नहीं Link है तो आप क्या सर्विस सेंटर पर जाके अपन Mobile Number को अपडेट करवा लीजिएगा। चाहे आपका Aadhar Card में Mobile Number ही नहीं पड़ा है तो आप न्यू ऐड करवा सकते हैं सर्विस सेंटर पर जाकर। तो दोस्तों, यही इन्फॉर्मेशन है आपको अपने mutual fund में Demat account बनाने के लिए आपको आपके Aadhar Card का कोई भी Aadhar Card में Mobile Number Link करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आप Demat account नहीं बना पाएंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। अदर कोई टॉपिक पर वीडियो चाहे तो आप कमेंट कर देंगे, मैं वीडियो बना दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.